सत्ता कभी सर पर नहीं चढ़नी चाहिए।
बदायूं में तीसरा नाम आपका आया।
पहले से हम लोग को पता था तो पहले से इतना कोई ज़्यादा बहुत नहीं पता था, लेकिन हाँ, एक स्ट्रैटेजी आदरणीय शिवपाल यादव जी के मन में,
समाजवादी पार्टी को यूपी में सिर्फ पांच ही यादव मिले क्या टिकट देने के लिए?
जब ये सारी दिक्कतें हुई परिवार में तो किसी भी परिवार के सदस्य को अच्छा नहीं लगा।
कि अब की बार आपने एक नई सोशल इंजीनियरिंग का फार्मूला तैयार किया है, तो ये सब प्लानिंग जब हो रही होगी पार्टी में तो उसमें आपकी क्या भूमिका थी? बाईस के चुनाव में नुकसान हुआ इस बार?
अगर सीधे राजनीति में आता तो बहुत दिक्कतें हो सकती थी।
एक अकेला हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाव है।
नमस्कार, मेरा नाम विकास कुमार और आप देख रहे हैं द क्विंट और Quint Hindi. इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आदित्य यादव। ये बदायूं से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं। ये इनका पहला लोकसभा का चुनाव है। इनसे जानेंगे पहले चुनाव का अनुभव कैसा रहा और ये शिवपाल सिंह यादव के बेटे भी हैं, तो इसलिए एक समझने की कोशिश करेंगे एक राजनीतिक परिवार में पैदा होना, वो परवरिश कैसे होती है। आदित्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बदायूं में तीसरा नाम आपका आया, पहले धर्मेंद्र यादव, फिर शिवपाल सिंह यादव का नाम आया और उसके बाद आपका नाम आया। ये स्थिति कैसे बनी और क्यों बनी?
जब चुनाव की शुरुआत हुई थी तो पार्टी का डिसीजन था, एक एक आदरणीय शिवपाल यादव जी का नाम हुआ। उसके बाद कुछ दिन हम लोग वहाँ पे गए, हम लोगों ने प्रचार प्रसार किया, तो जनता ही के बीच से युवाओं ने इस बात को उठाया, क्योंकि पहले भी जब चुनाव हुआ था उस समय पे धर्मेंद्र यादव जब चुनाव लड़े थे तो युवा थे, एक युवा के तौर पे उन्होंने वहाँ का नेतृत्व किया था, तो जनता को पसंद भी वही था कि किसी तरीके से एक युवा यहाँ का नेतृत्व करे। तो जब हम लोग सभाओं में गए, लोगों के पास गए, तो ये बात आई, उस बात को राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास लेके गया, उस संदेश को पहुंचाया गया। फिर रणनीति को देखते हुए मैं समझता हूँ समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने ये निर्णय लिया कि बदायूं से मैं लोकसभा प्रत्याशी के रूप में वहाँ पे उतरूँ।
जब ये सारी चीज़ें चल रही होंगी, नाम बदले जा रहे होंगे, तो उस वक्त क्या घर में कुछ चर्चा होती थी? आपको पता था कि आपका नाम आने वाला है पहले?
नहीं, शुरुआत में ऐसे कुछ नहीं पता था, लेकिन जनता का रुझान एक आ रहा था, एक मांग आ रही थी, तो उस मांग को हम लोग लगातार सुन रहे थे। तो जब भी हम बैठा करते थे मीटिंगों में, जब बदायूं में ही थे तो दिन भर हम लोग बिज़ी रहते थे मीटिंगों में, शाम को आ, समय होता था मिलते थे। तो जब शाम को मिलते थे तब इस पर चर्चा ज़रूर होती थी कि आज ऐसी जगह पे गए, वहाँ पे भी लोगों ने इस बात को रखा है कि आदित्य को आगे बढ़ाइए, आदित्य को चुनाव लड़वाइए, और ये सारी बातें कही जाती थी। और जनता की जो मांग रही, मैं समझता हूँ उसी को आदरणीय शिवपाल यादव जी ने सुना। लेकिन आप अगर ये सोचें कि पहले से हम लोग को पता था, तो पहले से इतना कोई ज़्यादा बहुत नहीं पता था, लेकिन हाँ, एक स्ट्रैटेजी आदरणीय शिवपाल यादव जी के मन में मैं मानता हूँ, क्योंकि एक पिता के रूप में मैं जब उनसे बात करता था तो एक बेटा जो होता है वो अपने पिता को ज़्यादा अच्छे से समझता है, उनके एक्सप्रेशन से, उनके भाव से समझ सकता है। तो जब बात होती थी तो मुझे लगता था कि कहीं ना कहीं इनके जहन में या आदरणीय Akhilesh Yadav जी से इनकी कुछ बात हुई है राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से, तो इसीलिए कहीं ना कहीं इतने कंफर्टेबल लगते थे जब भी मैं कुछ पूछता था, क्योंकि मैं इन चीज़ों को लेकर थोड़ा सा चिंतित रहता था या फिर मैं सवाल थे मन में कई सारे, तो हम लोग देखते थे। लेकिन जब भी उनसे बात हुई तो उन्होंने यही कहा कि जनता ने अगर इस मांग को रखा है तो हम राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास इसको लेके जाएंगे और उससे बात करेंगे।
2024 का ही आपको मतलब एक क्या परफेक्ट टाइम थी या कुछ और वजह थी कि 24 में ही आपको पहला चुनाव लड़वाया गया?
नहीं, देखिए, परिस्थितियाँ होती हैं, समय होता है हर चीज़ का, हर चीज़ का समय आता है। और मैं यही कहूँगा कि इससे पहले भी चुनाव तो भले ही मैं लोकसभा का लड़ रहा हूँ, सब बहुत बड़ा चुनाव होता है, बड़ी जिम्मेदारी होती है, लेकिन इससे पहले मैं ज़िला पंचायत का चुनाव भी लड़ा था। ज़िला पंचायत का चुनाव लड़ा, सदस्य का था, ज़िला पंचायत सदस्य का चुनाव था, और सदस्य का चुनाव वो आ, हम नहीं जीत पाए थे। लेकिन फिर उसके बाद राजनीति में रहे, काम किया, सहकारिता के क्षेत्र में काम किया, सहकारिता में काम किया तो समझता हूँ कि राजनीति में आने में बहुत कंफर्ट रहा। अगर सीधे राजनीति में आता तो बहुत दिक्कतें हो सकती थी, fear of public, fear of stage, ये सारी चीज़ें होती। लेकिन जब सहकारिता में रहा तो पब्लिक के बीच में रहा, जनता के बीच में रहा, किसानों के बीच में रहा, तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे अपने आप ख़त्म हुई। और कब हम एक्टिव पॉलिटिक्स में यहाँ आ गए वो पता भी नहीं चला।
एक बार बार परिवारवाद की तो बात आती है, सवाल उठते हैं, लेकिन अब की बार एक और सवाल उठा, समाजवादी पार्टी को यूपी में सिर्फ पाँच ही यादव मिले क्या टिकट देने के लिए?
परिवार के पांच या सिर्फ पांच यादव मिले कुल?
कुल कुल पाँच कुल पांच यादव हैं।
नहीं, हमने शुरू से पार्टी की रणनीति रही पीडीए की। आदरणीय Akhilesh Yadav जी ने शुरुआत से कहा कि हम पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक और अगड़े और उन सब में सभी लोग आ जाते हैं, उनको लेकर चलेंगे। तो जो बात लोग पहले कहते थे, स्वाभाविक सी बात है कि हम लोग कुछ भी करेंगे तो हर चीज़ पे सवाल उठता है। लेकिन इस बार मैं ये कहूँगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने और समाजवादी पार्टी ने जिस तरीके से टिकट दिया है, ये जनता के बीच एक मैसेज गया है कि सिर्फ एक या दो समाज की समाजवादी पार्टी नहीं, अब सभी समाज को लेके चलने का काम कर रही है। इसीलिए मैं समझता हूँ कि जो निर्णय पार्टी ने लिया, ये कहीं ना कहीं इसका बहुत बड़ा फ़ायदा इस 2024 के चुनाव में समाजवादी पार्टी को मिल रहा है। क्योंकि आप देखिए, हमने सब समाज को लेके गए, जिस पीडीए की हम बात कर रहे थे उसको धरातल पे हमने उतारा है।
इसी से मेरा सवाल है कि अब की बार आपने एक नई सोशल इंजीनियरिंग का फार्मूला तैयार किया है, जिसमें जो समाजवादी पार्टी को यादवों की पार्टी कहा गया, मुस्लिमों को आपने मुस्लिम और यादव कैंडिडेट अब की बार उतने नहीं जितना पहले होते थे, तो ये सब प्लानिंग जब हो रही होगी पार्टी में तो उसमें आपकी क्या भूमिका थी? आपसे डिस्कशन होता था इस पे?
हमने अभी इस एक्टिव पॉलिटिक्स में कदम रखा एक तरीके से पार्टी के अंदर। पार्टी में कभी कोई पद पे नहीं रहा हूँ, पार्टी में निष्ठावान कार्यकर्ता की तरह काम किया है। विधानसभा का चुनाव देखा है, लोकसभा के चुनाव में भी भूमिका निभाई है और बहुत खुशी से, बहुत ही अच्छे मन से अपनी पार्टी के लिए मैंने काम किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी तरीके से हम लोग काम करते रहे हैं। जो स्ट्रैटेजी बनी वो बाद में हम लोगों को पता लगती थी, जब पिताजी भी या आदरणीय Akhilesh Yadav जी भैया से भी इनफॉर्मली हम लोग घर पे बैठते थे तब बात होती थी, तो ये स्ट्रैटेजीज बनती थी। तो हमने तो पहले भी देखा, जब भी चुनाव हुए, आदरणीय Akhilesh Yadav जी जब से राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं तब से उन्होंने हमेशा ही कहीं कोई ना कोई नई स्ट्रैटेजी अपनी लेके आगे बढ़े हैं।
आइडिया किसका था ये मेन?
ये राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का मेन आइडिया था और उसके साथ साथ अकेले उनके साथ साथ बल्कि उनकी पूरी टीम का एक ये आइडिया था, जो उनकी कोर टीम है उसका ये आइडिया था और अच्छा आइडिया रहा, मैं समझता हूँ। इसीलिए आज पूरे प्रदेश के अंदर सभी समाज का समर्थन हर सीट पे हम लोगों को मिल रहा है। जहाँ हम आज आजमगढ़ में बैठे हुए हैं तो यहाँ भी जो कुर्मी समाज है वो भी पूरा समर्थन दे रहा है। तो एक अच्छा हम लोगों को पॉजिटिव इसका रिजल्ट मिला है।
आप एक राजनीतिक परिवार से आते हैं, जानना चाह रहा हूँ कि आपका माहौल कैसा रहा है। जैसे कि शिवपाल जी बहुत एक्टिव रहे हैं पॉलिटिक्स में, अभी भी हैं, तो घर पे क्या डिस्कशन होता था आपके बीच में?
हमेशा एक साधारण परिवार के जैसे ही हम लोग घर में रहते थे। मेरी स्कूलिंग लमार्टिनियर से हुई, फिर लखनऊ यूनिवर्सिटी से पढ़ा। साधारण हमेशा दोस्त रखे, उन्हीं के साथ उठना बैठना था और घर पे भी
दोस्तों के नंबर भी आपको मुझबानी याद हैं?
जी जी जी, सबके नंबर भी याद रखते हैं, दोस्तों के नंबर भी याद इसलिए रखते हैं क्योंकि उन्हीं लोगों के साथ मेरा अमूमन ज़्यादा समय गुजरा है। और बहुत सारे दोस्त एक समय पे हुआ करते थे, जैसे जैसे आगे बढ़े जीवन में वो संख्या कम होती गई। वो भी एक जीवन का सीख होती है जिसको आपको सीखना होता है। तो बहुत सी चीज़ें देखी, लेकिन एक आम व्यक्ति की तरह खुद पसंद किया मैंने कि मैं अपना जीवन व्यतीत करूँ। राजनीतिक परिवार से थे, सत्ता आती थी सत्ता जाती थी, लेकिन कभी उसको
घर में क्या टेंशन नहीं होती थी या घर का माहौल कैसा रहता था जब सत्ता जाती है या परिवार में जब कुछ मतभेद की बात सामने आती है, मीडिया में चलती हैं लगातार हेडलाइन?
उस समय पे जब आप 2003 में सरकार बनी थी, 2003 के बाद बसपा की गवर्नमेंट के बाद सरकार बनी थी, उस समय पे सत्ता आई और सत्ता जाना दोनों का इतना एहसास नहीं था। लेकिन जब सत्ता गई थी तो उसके बाद कई ऐसे लोग जो दिन भर हमसे संपर्क में रहते थे या हमारे इर्द गिर्द रहते थे, उन लोगों का एकदम से चले जाना, उस चीज़ का एकदम से हिट करना, वो फीलिंग होती है, लेकिन वो एक बार जहाँ हमने उसको महसूस किया, उसके बाद अपने आप को तैयार किया उस चीज़ के लिए, और ये भी माना कि ये सब सत्ता की चीज़ें होती हैं, जैसे सत्ता आती है जाती है, इन चीज़ों को कभी दिल से हमें नहीं लगा के रखना चाहिए। कभी भी सत्ता आए उसको जैसे कहा जाता है कि अपने सर पे नहीं चढ़ना चाहिए, तो सत्ता कभी सर पे नहीं चढ़नी चाहिए। आप ग्राउंडेड रहेंगे, जितना ज़मीन पे रहेंगे उतना आप सक्सेसफुल भी होंगे और उतनी आपको कम दिक्कतें भी होंगी। क्योंकि सत्ता तो देखिए ये बात सच है कि आज जो सरकार में ज़रूरी नहीं है कि वो जीवन भर जीवन पर्यंत सत्ता में रहेगा, ताकत में रहेगा, किसी ना किसी दिन ताकत जानी है। जैसे आप कहते हैं ईसीजी होता है, उसमें वेवलेंथ्स होती हैं, ऊपर जाती है और नीचे भी आती है, तो जो चीज़ ऊपर गई है, कानून है कि नीचे आना है।
बहुत टेंशन अब पहले जैसी टेंशन नहीं होती अब।
मुझे पहले भी टेंशन नहीं थी, एक बार फर्स्ट टाइम जब ये मेरे साथ हुआ, जिस जब मैं थोड़ा मैच्योर हुआ, इतना सोच सकता था, उस समय पे हाँ मुझे थोड़ा सा ये बुरा लगा। आ, किसी और चीज़ का ताकत का बुरा नहीं था कि चली गई थी या पावर चली गई या सरकार चली गई, बुरा इस बात का लगा था कि क्या जो लोग हमारे आसपास थे वो इसी के लिए थे सिर्फ, जब तक हमारे पास सत्ता थी तभी तक के लिए थे, बल्कि हमने उनको ये माना था कि वो हमारे भले बुरे में हर समय पे हमारे साथ रहेंगे, वो व्यक्तिगत रिश्ता है, उसका सत्ता से कोई मतलब नहीं।
और जब परिवार में मतभेद की बात आती थी, कलह की बात आती थी, तब कैसे टैकल किया? और दूसरा सवाल कि क्या गड़बड़ी थी जो अभी आप ठीक कर चुके हैं, आपका आपका परिवार ठीक कर चुका है, अगर आप इसका दावा कर रहे हैं कि ठीक हो चुका है, सब कुछ ठीक चल रहा है, तो क्या गड़बड़ियाँ थीं?
इसमें देखिए पहली चीज़ तो जब ये सारी दिक्कतें हुई परिवार में तो किसी भी परिवार के सदस्य को अच्छा नहीं लगता, इधर भी और उधर भी एक चिंता, एक मलाल हमेशा मन में रहता है। वो था, वो दोनों तरफ से था और उसका खामियाजा भी हम सबको भुगतना पड़ा। देख लिया हमने दस साल में कहाँ से कहाँ पे ये लोगों ने किस तरीके से उत्तर प्रदेश को कहाँ ले गए। और इसका मैं ये कहूँगा नुकसान जितना परिवार को हुआ उससे ज़्यादा नुकसान पार्टी के कार्यकर्ता को हुआ, जिसको पार्टी के अंदर भरोसा था, नेता के अंदर भरोसा था, नुकसान उसका ज़्यादा हुआ, क्योंकि इस करे के चक्कर में कहीं ना कहीं हम अपने जो लक्ष्य था उससे भटक रहे थे।
बाईस बाईस के चुनाव में नुकसान हुआ इस बात का?
नहीं, बिल्कुल हुआ, बाईस के चुनाव में भी नुकसान हुआ, पहले नुकसान हुआ था, लेकिन आ, आ, मैं अगर कहूँ तो नुकसान ज़्यादा कर जनता का हुआ था, जो कार्यकर्ता था पार्टी का, जो पदाधिकारी था पार्टी का, जो दिन रात मेहनत कर रहा था, क्योंकि पार्टी में हम लोग थोड़ा सा फिर अपने लक्ष्य से भटक रहे थे या डिवाइड होके जो ताकत थी वो बिखर रही थी, तो उसका नुकसान हुआ, बिल्कुल हुआ। लेकिन समय के साथ बहुत सारी चीज़ें भी इसने सिखाई।
पहल कैसे हुई, शुरुआत कैसे हुई इसको ठीक करने की?
पहल बस ऐसी ही थी कि घर है, कोई पहल करने की किसी को ज़रूरत नहीं थी, वो एक मोमेंट था, बस उसमें सब चीज़ें ठीक हुई, इतना ही मैं कह सकता हूँ। और सारी चीज़ें उसके बाद इस तरीके से अच्छी हुई, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सब चीज़ों को इस तरीके से संजोया कि ऐसा लगता ही नहीं है कि अब कभी ऐसा कुछ हुआ था या अब मन में किसी के भी कोई ऐसी बात नहीं है।
मतलब आगे जो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो ये उम्मीद कर सकते हैं कि आगे चीज़ें ऐसी अब देखने को नहीं मिलेंगी?
नहीं, बिल्कुल उम्मीद नहीं, मैं भरोसे के साथ, जिम्मेदारी के साथ उनसे ये बात कह सकता हूँ कि जो चीज़ें हुई हैं, जो नुकसान पार्टी का हुआ है, जो नुकसान पार्टी के कार्यकर्ताओं का हुआ है, उसको हम और समाजवादी पार्टी के चाहे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हों, चाहे आदरणीय महासचिव जी हों, भली भांति समझते हैं कि जनता का कितना नुकसान हुआ है। तो ऐसी चीज़ फिर ना हो, इसके लिए पूरी तरीके से हम लोग तत्पर हैं कि ऐसी दिक्कतें या ऐसी समस्या फिर ना आए।
एक अकेला हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाव है।
चार सौ हारने जा रहे हैं।
हम्बा हम्बा रो रो করে।
BJP is corrupt.
अब की बार भाजपा तड़ी पार।
पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी।
राम का मंदिर क्या ये सपा और कांग्रेस के लोग बना पाते?